नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। स्टार्ट करेंगे आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्न में से किसने बादशाह शाहजहां को सुप्रसिद्ध हीरा कोहिनूर भेंट किया था? अगर आपको आंसर पता हो तो क्वेश्चन नंबर डाल के आप आंसर बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option C, Mir Jumla. Question number two देखिए इसके बाद, निम्न में से किस सुल्तान ने तुर्कान ए चिहिलगानी या फिर चहलगानी या इसी को चालीसा भी कहा गया है का दमन किया? तो इल्तुतमिश ने चालीसा या तुर्कान ए चहलगानी बनाया था, उसी के शासनकाल के समय इसका प्रादुर्भाव हुआ था। और जब बलबन शासक बना तो उसने क्या किया, इसका दमन कर दिया, इसको समाप्त कर दिया। तीसरा देखिए क्वेश्चन यहाँ पर, सती प्रथा का अभिलेखीय साक्ष्य कहाँ से मिलता है? एरड़ अभिलेख। एरड़ अभिलेख में है क्या इसमें? इसमें जो है 510 ईस्वी में भानुगुप्त का एरड़ अभिलेख प्राप्त होता है, जिसमें इनके मित्र गोपराज की मृत्यु के पश्चात इनकी पत्नी सती होती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, बुद्ध की मृत्यु जहां हुई थी वह स्थान अब कहाँ है? तो गौतम बुद्ध की जो मृत्यु है उत्तर प्रदेश में देवरिया जिले से 28 किलोमीटर की दूरी पर स्थित कुशीनगर में हुई थी। इस स्थान को कुशीनारा या फिर कुशा कुशावती नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा D, Uttar Pradesh. Question number five, निम्न में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? लोथल। लोथल हड़प्पा सभ्यता का एक बंदरगाह नगर था। कुछ यहाँ से जो प्रमुख वस्तुएं प्राप्त हुई थी थोड़ा सा देख लीजिए केवल जल्दी जल्दी। यहाँ पर जो है नाव के आकार की दो मुहरें प्राप्त हुई थी। लकड़ी का अन्नागार यहाँ से मिला है। बैल, कुत्ता, खरगोश, चिड़िया की तांबे की मूर्तियां और मोहरें प्राप्त हुई हैं। युगल समाधान की प्राप्ति जिसमें सिर पूर्व में और पैर पश्चिम में और वे करवट लेटे हुए हैं। मनके बनाने वाले शिल्पियों की दुकानें यहाँ से प्राप्त हुई हैं। उत्तरावस्था की एक अग्निवेदी प्राप्त हुई है। अन्न पीसने की चक्की। अगर थोड़ा बहुत याद रह सके इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। Government of India act, Bharat सरकार अधिनियम 1935 में प्रांतीय स्वशासन का उपबंध था या संघीय न्यायालय की स्थापना का उपबंध था या केंद्र में अखिल भारत संघ का उपबंध था? आपको बताना है राइट आंसर विकल्प में से देख करके। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी, ये तीनों ही सही है।
ठीक है, प्रांतीय स्वशासन का उपबंध किया गया था, संघीय न्यायालय की स्थापना का उपबंध था, केंद्र में अखिल भारत संघ का उपबंध था। जबकि आप देखेंगे भारत सरकार अधिनियम 1919, इसमें क्या था, प्रांतों में द्वैध शासन था और 1935 में इसको प्रांतों में द्वैध शासन को समाप्त करके केंद्र में लागू किया गया। क्वेश्चन नंबर सेवन, मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी हूं और मुझे राजाओं और राजकुमारों में विश्वास नहीं है, यह वक्तव्य संबंधित है महात्मा गांधी जी से। Question number eight, my experiments with truth के लेखक कौन है? My experiments with truth, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, ये महात्मा गांधी जी की आत्मकथा है। इसके अलावा महात्मा गांधी जी की पुस्तक अगर देखेंगे तो हिंद स्वराज, यंग इंडिया, नवजीवन, इन्हें भी आप जानते रहिए। और जवाहरलाल नेहरू का अगर बात कर ले तो इनकी एक फेमस कृति है डिस्कवरी ऑफ इंडिया। इसके अलावा glimpses of world history. Question number nine, Lord Curzon के समय उग्रवाद के पनपने का मुख्य कारण था बंगाल का विभाजन 1905 में, जिसको रद्द किया गया था 1911 में। क्वेश्चन नंबर टेन, नील क्रा-, नील क्रांति का नेतृत्व निम्न में से किसने किया था? दिगंबर विश्वास एवं विष्णु चरण विश्वास। अगर यहीं पर थोड़ा सा और देखें तो इसमें नील या जो किसान विद-, नील किसान विद्रोह था, इसमें ये दोनों जो है दिगंबर विश्वास जी और विष्णु विकास, विष्णु चरण विश्वास जी संबंधित हैं। और इसी के साथ अगर आप देखेंगे बिजौलिया आंदोलन, चंपारण, खेड़ा सत्याग्रह, एका आंदोलन, फड़के विद्रोह, तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। गांधी जी का सबसे पहला आंदोलन था महात्मा गांधी जी का 1917 में चंपारण बिहार वाला, खेड़ा सत्याग्रह 1918-19 में, उसके बाद अहमदाबाद मिल सत्याग्रह 1919 में खिलाफत आंदोलन। तो गांधी जी के जितने भी आंदोलन है वो जरूर आपको याद रहने चाहिए। यूरोप का प्रमुख मत्स्यन क्षेत्र डागर बैंक कहाँ अवस्थित है? उत्तरी सागर में। निम्न देशों के समूह में से कौन से एक समूह को बेनिलिक्स देश कहा जाता है? बेनिलिक्स देश। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी, बेल्जियम, नीदरलैंड्स, लग्जमबर्ग। ये तीनों ही छोटे-छोटे देश हैं, यूरोपीय देश हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है? गोंडवाना।
Question number 14, Mount Abu निर्मित है। माउंट आबू निर्मित है नीस से, एक प्रकार की चट्टान है। 2011 की माउंट आबू राजस्थान राज्य में स्थित है। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के आधार पर उत्तर प्रदेश के निम्न में से किस जिले में साक्षरता दर उच्चतम है? गौतम बुद्ध नगर में। भुगतान असंतुलन को दूर करने के लिए किया जाना चाहिए राष्ट्रीय आय में वृद्धि। भुगतान असंतुलन से देश का आयात और निर्यात प्रभावित होता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट। भारत में गरीबी रेखा को मापने के लिए सामयिक नमूना सर्वेक्षण कौन करता है? NSSO। Question number 18, इसका ऑप्शन नीचे यहाँ पर है। कृषि लागत और मूल्य आयोग सीएसीपी के निम्न में से कौन-कौन से उद्देश्य हैं? कृषि मूल्यों का स्थिरीकरण ये उद्देश्य होता है। कृषकों के लिए सार्थक और वास्तविक आय स्तरों पर सुनिश्चित करना, लोक वितरण पद्धति के माध्यम से उपभोक्ताओं को आवश्यक कृषि पण्य उचित दरों पर उपलब्ध करवाना, उनके हितों की रक्षा करना। कृषकों के लिए अधिकतम मूल्य का सुनिश्चय ये नहीं है, ठीक है, ये बाकी तीनों हैं। क्वेश्चन नंबर 18 का ए हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 19, निम्न पर विचार कीजिए। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, अग्रणी बैंक योजना, नाबार्ड, भारतीय स्टेट बैंक। इन बैंकों के स्थापित होने का सही ऐतिहासिक क्रम है। तो भारतीय state bank imperial bank of India था, इसको 1955 में राष्ट्रीयकरण किया गया, इसका नाम भारतीय स्टेट बैंक पड़ा 1955 में। अग्रणी बैंक योजना उन्नीस सौ उनहत्तर में आई थी, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक 1975 में और नाबार्ड 1982 में। तो इस प्रकार से यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी वाला, 4213। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, इसके बाद सतत आर्थिक विकास से अभिप्राय है वर्तमान पीढ़ी के विकास के साथ साथ भविष्य का आर्थिक विकास। 21, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान के भाग 9 में पंचायतों से संबंधित उपबंध है और उसे संविधान 73वां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा अंतःस्थापित किया गया है। बिल्कुल सही है पहला वाला कथन। दूसरा देखिए, भारत के संविधान के भाग 9 ए में नगर पालिकाओं से संबद्ध उपबंध है तथा अनुच्छेद दो सौ तिरालीस क्यू के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए दो प्रकार की नगर पालिकाएं हो सकती हैं, नगर पालिका परिषद और नगर निगम। दूसरा वाला कथन यहाँ पर गलत है।
इसमें गलत क्या है? भाग नौ का एक तो ठीक है, लेकिन जो दो सौ तिरालीस का क्यू दिया हुआ है इसके अनुसार नगर पालिकाएं दो नहीं बल्कि तीन प्रकार की होती हैं, एक नगर पंचायत भी होता है, तो यहाँ पर केवल एक हो जाएगा। 22 राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश जिस अवधि तक मान्य होंगे वह अवधि है छः महीने के लिए, ठीक है। और अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है। क्वेश्चन नंबर 23, संसदीय राज्यपाल को 213, संसदीय शासन प्रणाली में मंत्रिपरिषद व्यवस्थापिका के माध्यम से उत्तरदायी होती है किसके प्रति? जनता के प्रति। क्वेश्चन नंबर 24, विधि का शासन जिस प्रकार की समानता को प्रतिस्थापित करता है वह है विधि का शासन प्रक्रियात्मक। क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से किस वर्ष भारतीय संविधान की प्रस्तावना संशोधित की गई थी? प्रस्तावना में संशोधन, जिसमें आप देखेंगे तीन वर्ड जोड़े गए थे, पंथ निरपेक्ष, समाजवाद, अखंडता। समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। बयालीसवें संविधान संशोधन 1976, इसी को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, मिनी संविधान भी कहा जाता है। गोल्डन धान में सर्वाधिक मात्रा होती है विटामिन ए की। क्वेश्चन नंबर 27, निम्न में से कौन हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग होता है? दंतवल्क, इनेमल जिसको बोलते हैं शायद इंग्लिश में। वायु में कौन सी नोबल गैस नहीं होती है? इनेमल ही बोलते हैं दंतवल्क को, जो कि कैल्शियम फास्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है। तो वायु में जो नोबल गैस रेडान तो है, लेकिन वायु में मुक्त अवस्था में नहीं पाई जाती है। इसका क्षरण बहुत जल्दी होता है, एक रेडियो एक्टिव पदार्थ है, तत्व है। और रेडान का जो प्रयोग होता है कैंसर चिकित्सा में होता है, इसको भी आप जानते रहिए, कैंसर चिकित्सा में। सूर्य में ऊर्जा का निर्माण होता है नाभिकीय संलयन प्रक्रिया के द्वारा। हाइड्रोजन के समस्थानिक आपस में संलयित होते हैं और हीलियम के नाभिक बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी, जब किसी पिंड को चंद्रमा से पृथ्वी पर स्थानांतरित किया जाता है तो चंद्रमा से पृथ्वी पर, तो पृथ्वी पर चंद्रमा की तुलना में छः गुना अधिक गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है, जिस वजह से छः गुना भार बढ़ जाता है। पृथ्वी पर उसका भार बढ़ जाता है, लेकिन उसकी मात्रा यानी द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, दो अंकों की एक संख्या और उसके दोनों अंकों के स्थान आपस में बदलने के बाद प्राप्त संख्या का योग 132 है। यदि अंकों का अंतर चार हो तो संख्याएं बताइए। मान लीजिए संख्या x और y है, पहले संख्या यहाँ पर है टेन एक्स प्लस वाई, अगर y इकाई है x दहाई है। अगली बार क्या किया गया है, इकाई और दहाई का स्थान बदल दिया गया और इन दोनों संख्याओं को जोड़ा गया तो ये मिलता है आपको 100 कितना है यहाँ पर, सॉरी एक सौ बत्तीस यहाँ पर है, एक सौ बत्तीस मिल गया। तो इन्हीं दोनों को सॉल्व कर लेंगे यहाँ पर, ये मिल जाएगा ग्यारह यक्स प्लस ग्यारह वाई और ये हो गया आपका एक सौ बत्तीस, यक्स प्लस वाई बराबर ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस। समीकरण वन और समीकरण टू दोनों को सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पर आंसर मिल जाएगा थर्टी वन का बी एट्टी फोर। इकाई और दहाई का आपका मान मिलेगा एक्स और वाई का, तो वहाँ से आप संख्या निकाल लीजिएगा क्योंकि आपसे संख्या पूछा गया है। मॉरिस भोजन पर अपनी आय का पच्चीस प्रतिशत खर्च करता है, उसे एक हज़ार रुपया की वेतन वृद्धि मिली, लेकिन उसने खाद्य वस्तुओं पर अपना खर्च नहीं बढ़ाया। नतीजतन भोजन पर उसका खर्च गिरकर बीस प्रतिशत हो गया। उसकी प्रारंभिक आय क्या थी? मान लीजिए उसकी प्रारंभिक आय जो है वाई रुपये है और वो क्या करता है, पच्चीस प्रतिशत जो है खर्च करता है भोजन पर अपनी आय का पच्चीस प्रतिशत, और ये किसके बराबर हो जाएगा, जब उसकी आय एक हज़ार रुपये बढ़ गई, अब उसका खर्च कितना रह गया, बीस प्रतिशत। अब यहाँ पर देखिए उसकी आय बढ़ी है लेकिन उसने खाद्य वस्तुओं पर अपना खर्च नहीं बढ़ाया है, तो इसके बराबर ये हो जाएगा। इसको आप पूरा हल कर लेंगे तो यहाँ से वाई आपको मिल जाएगा चार हज़ार रुपये। डी थर्टी थ्री देखिए, नीचे दी गई संख्याओं में से कौन सी चौदह एक सौ इकसठ का वर्गमूल है? भाग विधि से वर्गमूल निकाल लीजिएगा, एक सौ उन्नीस राइट आंसर होगा। थर्टी फोर देखिए, दस छात्रों की एक कक्षा में औसत आयु सोलह साल थी, दस छात्र हैं। जब दो छात्रों ने कक्षा छोड़ी तो शेष छात्रों की औसत आयु सिक्सटीन पॉइंट टू फाइव साल हो गई। छोड़ने वाले छात्रों की कुल आयु कितनी थी? पहले दस छात्र थे, सोलह औसत आयु है तो कुल आयु कितना हो जाएगा एक सौ साठ। जब दो छात्रों ने कक्षा छोड़ी, अब कितने छात्र बचे, आठ छात्र बचे, और औसत कितनी आयु उनकी हो गई है सिक्सटीन पॉइंट टू फाइव। और इसमें दो छात्र जो छोड़ रहे हैं उनकी आयु हो जाएगी यहाँ पर, तो एक सौ साठ में से इसको माइनस कर दीजिएगा, आपको आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा तीस साल। थर्टी फाइव बहुत आसान क्वेश्चन है, कितने लोग कर लेंगे इस क्वेश्चन को? इसको आप दो तरह से कर सकते हैं। एक तो ऐसे कर सकते हैं कि इसको नौ गुणे आठ लिख लीजिए और इसको तीन गुणे चार लिख लीजिए। यहाँ प्लस प्लस है तो इसका सीधे सीधे मान हो जाएगा नाइन और भागे यहाँ पर है, और यहाँ माइनस माइनस है तो यहाँ पर सीधे सीधे जो छोटा वाला वैल्यू उसको ले लीजिए आप। मतलब दोनों में एक का डिफरेंस होना चाहिए, अगर प्लस होगा तो बड़ा वाला वैल्यू आंसर, अगर माइनस माइनस बीच में होगा तो छोटा वाला वैल्यू आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर भाग देंगे नौ में तीन से तो यहाँ पर तीन मिल जाएगा। केवल देख करके आंसर करने वाला था। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, अतीत के चलचित्र महादेवी वर्मा। मुहावरे अपना सामान्य अर्थ न देकर कौन सा अर्थ देते हैं? विशेष अर्थ देते हैं। अड़तीस, निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? वचन। इसको आपने क्रिया सर्वनाम की सहायता से देख लिया करिए। जैसे वचन दी जाती है या वचन दिया जाता है, प्यास बुझती है, हानि होती है, बचत की जाती है, तो ये सभी स्त्रीलिंग है, जबकि वचन क्या है? पुल्लिंग है। मैंने मेरे को सुधार लिया है, इसमें किस प्रकार की अशुद्धि है? सर्वनाम की अशुद्धि है। मतलब यहाँ पर क्या होना चाहिए था? मैंने अपने को, मतलब मेरे की जगह अपने को होना चाहिए था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, दिए गए विकल्पों में से बादल का समानार्थी शब्द कौन सा विकल्प है? अम्बुद। अगर यही अम्बुज हो जाता तो कमल का हो जाता। जैसे यहाँ पर ये तीनों क्या है? ये तीनों कमल के हैं और ये बादल का है। प्लीज एक बार आप यहाँ पर पैसेज पढ़ लीजिए इंग्लिश का, और डायरेक्टली हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन करेंगे। Forty one, what did the prehistoric प्राग ऐतिहासिक काल मैन लाइफ, जिंदा रहने के लिए क्या करते थे वो लोग सर्वाइवल के लिए? जंगल में, मतलब कहाँ पे रहते थे? जैसे यहाँ पे लाइव है ना, कहाँ पे रहते थे? जंगल में रहते थे। Question number forty two, the car's doors are loose. गद्यांश के अनुसार आपको यहाँ पर आंसर करना है। Doors of the car are loose, इसमें क्या आएगा फोर्टी थ्री में? यहाँ पर आएगा the, the sun rises in the east. Forty four देखिए इसके बाद, call the first witness said the जज, कन्वर्ट टू रिपोर्टेड स्पीच। इसको बदलना है डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में, क्या हो जाएगा? द जज commanded them to call the first witness. Forty five, out of four alternative suggested select one which best express the same sentence in active to passive, या एक्टिव पैसिव आपस में देखना है। तो जो आपको वाक्य दिया गया है ये किसमें है, एक्टिव में है कि पैसिव में है? ये आपका पैसिव में दिया गया है, इसको बदलना है एक्टिव में। तो क्या हो जाएगा फोर्टी फाइव का? डी हो जाएगा। यहाँ पर क्या है, our task had been completed before sunset, यहाँ पर क्या हो जाएगा, we had completed our task before sunset. इसके बाद रीजनिंग के पांच प्रश्न हैं। सभी कारें जीप हैं, ये कार हो गया और सभी कारें जीप हैं, ये मैं जी जेड फॉर जीप। सभी जीप चार पहिया हैं, सभी जीप, ये फोर व्हीलर कर लेता हूँ, फोर डब्लू फोर व्हीलर। निष्कर्ष, सभी चार पहिया कारें हैं, सभी चार पहिया कारें कैसे हो सकती है जबकि सभी कार चार पहिया हैं, ये गलत हो गया। कुछ चार पहिया जीप हैं, ये ठीक है, कुछ चार पहिया जीप हो सकते हैं, लेकिन सभी जीप चार पहिया है ना फोर व्हीलर, लेकिन कुछ फोर व्हीलर तो होंगे जीप। तो यहाँ पर केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। फोर्टी सेवन देखिए, ए बराबर दो, ओ बराबर तीस, एक्स बराबर फोर्टी एट, तो एस ए डब्ल्यू का मान क्या होगा?
ए बराबर दो कैसे आया होगा? ए का तो वैसे प्लेस वैल्यू वन होता है, अल्फ़ाबेट में देखेंगे तो इसमें दो से मल्टीप्लाई करके दो। ओ का होता है पंद्रह, इसमें भी दो से मल्टीप्लाई होकर के यहाँ पर तीस आ गया। ऐसे ही एक्स का होता है ट्वेंटी फोर, इसमें भी दो से मल्टीप्लाई होकर के फोर्टी एट इसका। इसी तरह से एस ए डब्ल्यू का निकालेंगे। एस का कितना होता है अल्फ़ाबेट में प्लेस वैल्यू होता है तेईस, तेईस का डबल करेंगे, सॉरी सॉरी एक मिनट, उन्नीस होता है, डब्ल्यू का तेईस होता है, उन्नीस, उन्नीस में करेंगे दो से मल्टीप्लाई प्लस ए मतलब वन इंटू टू, डब्लू होता है तेईस, तेईस में करेंगे दो से मल्टीप्लाई, सबको जोड़ लेंगे यहाँ पर सॉल्व करके एट्टी सिक्स आ जाएगा answer D. Question number forty eight, एक अनुक्रम दिया गया है, दिए गए अनुक्रम के आधार पर उस पद की पहचान करें जो निम्न समूह में संबंधित नहीं है। फोर्टी एट, क्यू और यहाँ पर क्या है सिक्स है। अगर ध्यान से अगर आप देखेंगे इसमें क्यू यहाँ पर है और सिक्स यहाँ पर है, दोनों के बीच में तीन अल्फ़ाबेट है। यू और बी देखिए, यू यहाँ पर है, बी यहाँ पर, इनके बीच में भी तीन है। टी ई अगर देखेंगे तो इनके बीच में यहाँ पर दो हैं, टी और यहाँ पर ई, तो ये अलग है। बाकी और जो तीन है उनके बीच में तीन तीन अल्फ़ाबेट या फिर नंबर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, कथन कथन दिया गया है ए और बी, ये कथन या तो स्वतंत्र कारण हो सकते हैं या स्वतंत्र कारणों या सामान्य कारण के परिणाम हो सकते हैं। इनमें से एक कथन दूसरे कथन का परिणाम हो सकता है। दोनों कथनों को पढ़िए और तय कीजिए कि निम्न में से किस उत्तर का चुनाव इन दोनों कथनों के बीच सही संबंध बताता है। कथन ए, अधिकांश छात्रों ने अगले महीने जाने वाले शैक्षणिक दौरे में शामिल होने के लिए अपने नाम लिखवाए। कथन बी है, स्कूल अधिकारियों ने अगले महीने जाने वाले शैक्षणिक दौरे को रद्द कर दिया। अगर आप यहाँ पर ध्यान से ध्यान से देखेंगे तो कथन ए और कथन बी दोनों जो है कथन किसी स्वतंत्र कारण के परिणाम है, ये दोनों ही परिणाम है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, पचास, ये कथन है और इसके आधार पर ये निष्कर्ष आपको देखना है ये सही है या फिर नहीं सही है। तो यहाँ पर पहला वाला गलत है, दूसरा वाला सही है। पहला वाला गलत कैसे है? एच जो है आई से बड़ा है, सॉरी आई नहीं एल है यहाँ पर, एच जो है एल से बड़ा है। अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पर के जो है एच और एल का रिलेशन यहाँ पे निकल नहीं पा रहा है, अगर देखेंगे ध्यान से तो।
क्योंकि यहाँ पर एच जो है के से हर हाल में बड़ा होगा। अगर आप के की जगह एच लिख देंगे तो एच क्या है, के से हर हाल में बड़ा होगा, तो ये नहीं पता चल पा रहा है कि एच जो है एल से बड़ा होगा या क्या होगा। आर जो है एफ से बड़ा होगा, क्योंकि यहाँ पर के जो है एफ से बड़ा है हंड्रेड परसेंट, तो आर के से बड़ा है तो आर एफ से भी बड़ा हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। फिफ्टी वन देखिए, इसके बाद निम्न में से नेम से एक पुस्तक के रचयिता कौन है? झुम्पा लाहिरी। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। कृषि के ग्रीन हाउस का एक तरीका जहां उन्नत ग्रीन हाउस प्रौद्योगिकी जैसे कि हाइड्रोपोनिक्स और एरोपोनिक्स का उपयोग करके शहरों में बहुमंजिला इमारत के अंदर वाणिज्यिक रूप से व्यवहार फसलों की खेती की जाती है। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोला जाता है वर्टिकल फार्मिंग, लंबवत खेती बोला जाता है इसको। चौवन एक अंतर्राष्ट्रीय आंदोलन जिसका उद्देश्य पर्यावरण की समस्या से संबद्ध होकर विश्व को बचाना है, कौन सा है? चौवन ग्रीन पीस। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कानपुर में। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? वाराणसी में। भारतीय चारागाह झांसी में। स्वीडन की राजधानी का नाम क्या है? ये क्वेश्चन एक एग्जाम हुआ था UPSSSC का, युवा कल्याण अधिकारी में पूछा गया था। तो स्टॉकहोम स्वीडन की राजधानी है। स्विट्जरलैंड की राजधानी होती है बर्न, स्पेन की राजधानी मैड्रिड और लग्जमबर्ग की राजधानी है लग्जमबर्ग। क्वेश्चन नंबर 57, प्रत्येक दो वर्ष के बाद राज्यसभा के कितने सदस्यगण सेवानिवृत्त होते हैं? एक तिहाई। राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, इसमें जो टोटल सदस्य होते हैं उनका एक तिहाई सदस्य जो होते हैं हर दो साल पे रिटायर, मतलब वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं, और छः वर्ष कार्यकाल होता है। प्राग ऐतिहासिक काल की चित्रकारी वाली प्रसिद्ध पंचमुखी गुफाएं निम्न में से किस जिले में स्थित हैं? वाराणसी के सोनभद्र जिले में, विंध्य और कैमूर की पहाड़ियों में स्थित हैं ये। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के नए अध्यक्ष, इसको छोड़ दीजिए, करंट अफेयर वाला देख लीजिएगा। राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 है ये, हमें इसमें नया वाला देखना है, देखना है। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल। अंतर्राष्ट्रीय ओजोन संरक्षण दिवस 16 सितंबर। अंतर्राष्ट्रीय आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी। कैंसर दिवस 4 फरवरी। 61 बिहार में, इसको भी छोड़ दीजिए, ठीक है, हमें जो नया वाला करंट अफेयर वो देख लेंगे प्लीज़। करंट अफेयर हमने अपने टेलीग्राम चैनल पे एक शेयर किया हुआ है पीडीएफ, आप चाहें तो वहाँ से वो पीडीएफ डाउनलोड करके देख सकते हैं, इसको भी छोड़ दीजिए। भारत में नए संसद की आधारशिला किस तिथि को रखी गई थी? वैसे ये क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत कम है, फिर भी आप जानते रहिए 10 दिसंबर 2020 अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है।
18 दिसंबर को। किस संगठन ने जनवरी 2021 में वैश्विक ऊर्जा सुरक्षा को बढ़ाने के लिए भारत के साथ रणनीतिक साझेदारी समझौते के लिए फ्रेमवर्क पर हस्ताक्षर किया था? अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी। इसको हम लोग करंट वाला देखेंगे, ठीक है, छोड़ दीजिए इसको भी। और इधर जो है सक्षम वेब पोर्टल की उपयोगिता क्या है? सक्षम वेब पोर्टल 68 एक जॉब पोर्टल है। फरवरी 2021 में राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद एनएससी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? एस एन सुब्रमण्यम सुब्रमण्यन। विश्व भर में सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाता है किस तिथि को? 20 फरवरी को सामाजिक न्याय दिवस। इसके बाद हिंदी का गद्यांश गद्यांश आप प्लीज पढ़ लीजिएगा। डायरेक्ट यहाँ पर क्वेश्चन करते हैं 71, साहसी मनुष्य क्या उधार नहीं लेता? सपने। साहसी मनुष्य किसके समान है? गद्यांश के अनुसार आंसर करना है, सिंह के समान है। दुनिया की परवाह किए बिना जीने वाले व्यक्ति से किसको प्रकाश मिलता है? मनुष्यता को। लेखक ने कैसे जीवन को महान बताया है? हिम्मत। 75 इनमें से कौन सा व्यवहारिक शब्द के लिए पर्यायवाची शब्द नहीं है? आदर्शवादी नहीं है, बाकी व्यवहारिक शब्द के लिए पर्यायवाची व्यवहारशील कह सकते हैं, व्यवहार में लाने योग्य, व्यवहार कुशल ये कह सकते हैं। दूसरा गद्यांश पढ़ लीजिएगा, क्वेश्चन करते हैं, कौन सा शब्द अन उपसर्ग से नहीं बना है? न के नीचे हलंत है, ध्यान दीजिएगा। अन धन उपकार, अन धन उपम, अन धन उपयोगी, लेकिन अनपढ़ में ये अन है, इस प्रकार से पूरा देखिए अन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा। बाकी तीन में क्या है? अ न के नीचे हलंत है। मनुष्य तभी सुखी कहा जा सकता है जब, 77 का आंसर करिए आप लोग, उसे आत्मिक ज्ञान हो। 78 सुख साधन का विग्रह और समास है। सुख साधन, सुखों के साधन, तत्पुरुष समास। वह अशिक्षित शिक्षित व्यक्ति से अच्छा है जो दयालु और सच्चरित्र हो। अच्छी शिक्षा की विशेषता नहीं है। आत्मिक ज्ञान देना, सच्चरित्र नागरिक बनाना, सुसंस्कृत बनाना, ये तीनों है। अनुत्तरवादी, अनुत्तरदायी बनाना ये नहीं हो सकता है, तो यहाँ पर नहीं पूछा गया, तो यहाँ पर डी हो जाएगा क्वेश्चन के हिसाब से राइट आंसर। इसके बाद यहाँ पर हम लोग अब, अब करेंगे ग्राफ और तालिका वाले प्रश्न। निम्न दंड आलेख में एक माध्यमिक विद्यालय के एक वर्ष विशेष की वार्षिक परीक्षा के परिणामों को दर्शाया गया है। इसके आधार पर नीचे दिए गए चार प्रश्नों के सही उत्तर बताइए। तो ये हो गया वो दंड आरेख। उत्तीर्ण छात्रों की संख्या है एक तरफ और इधर जो है एक कक्षा है, क्लास है 6 7 8 9 10। वह कक्षा कौन सी है जिसे उत्तीर्ण करने वाले विद्यार्थी सर्वाधिक हैं? क्वेश्चन नंबर 81।
क्लास टेंथ कैसे देखेंगे इसको? ये बॉयज जो खाली वाला है और ये जो डार्क वाला है ब्लैक, ये गर्ल्स हैं। ये दोनों जोड़िए, बॉयज और गर्ल्स दोनों को जोड़िए, दोनों को जोड़िए तो क्लास टेंथ में आपको सबसे ज़्यादा मिलेंगे। देखिए नब्बे प्लस सत्तर, एक सौ साठ। ये भले यहाँ पर गर्ल्स ज़्यादा है लेकिन यहाँ पर बॉयज बहुत कम है क्लास सेवन्थ में। कक्षा सात, आठ और नौ में उत्तीर्ण होने वाले लड़कों एवं लड़कियों की कुल संख्या का अनुपात कितना है? सात, आठ और नौ, सात, आठ और नौ उत्तीर्ण होने वाले लड़कों और लड़कियों की कुल संख्या का अनुपात देख लीजिए यहाँ पर सात, आठ, नौ, तो लड़के चालीस हो गए यहाँ पर, इसके बाद ये नब्बे हो गया और यहाँ पर सत्तर, कितना हो जाएगा? दो सौ हो जाएंगे। और लड़कियाँ देख लीजिए यहाँ पर सौ, पचास, अस्सी, दो सौ तीस, तो बीस अनुपात तेईस यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 83, उत्तीर्ण होने वाले लड़कों की प्रति कक्षा के आधार पर औसत संख्या है। तो सभी लड़कों को जोड़ लीजिए जो उत्तीर्ण होने वाले हैं और पाँच से डिवाइड कर दीजिए। बहुत आसान क्वेश्चन है। 84 का राइट आंसर देख लीजिए, 83 का सत्तर, सेवेंटी। 84 देखिए, वह कक्षा कौन सी है जिसे उत्तीर्ण करने वाले लड़कों की संख्या उत्तीर्ण लड़कियों के प्रति कक्षा की औसत संख्या के निकटतम है? उत्तीर्ण करने वाले लड़कों की संख्या उत्तीर्ण लड़कियों की प्रति कक्षा की औसत संख्या के निकटतम है। कैसे करेंगे इसको 84 का, 84 को सबसे पहले यहाँ पर लड़कियों की संख्या का औसत निकालना होगा। ये सत्तर, सौ, ये सबको जोड़ना पड़ेगा पांचों को और पाँच से डिवाइड करना पड़ेगा, तो यहाँ पे आपको मिलेगा सत्तर लड़कियों की औसत जो है लड़कियों की उत्तीर्ण संख्या। और अगर इसमें ध्यान से देखा जाएगा तो कक्षा जो छः है इसमें उत्तीर्ण लड़कों की संख्या कितनी है? सत्तर है, माफ़ी चाहूँगा अस्सी है यहाँ पर, ठीक है, जो कि लगभग इसके आसपास है, इसके निकटस्थ है। यही आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा क्लास सिक्स। एट्टी फाइव देखिए, कक्षा में उत्तीर्ण लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या से कितने प्रतिशत कम है? तो कुल उत्तीर्ण लड़कियों की संख्या निकालेंगे सबसे पहले तीन सौ नब्बे, कुल उत्तीर्ण लड़कों की संख्या तीन सौ पचास, और यहाँ पर लड़कियों का पूछा गया है, लड़कों का पूछा गया, लड़कियां हैं तीन सौ नब्बे और लड़के यहाँ पर है तीन सौ पचास टोटल। तो ये कितने कम है लड़कियों से? टोटल उत्तीर्ण संख्या चालीस कम है, हमें निकालना है प्रतिशत लड़कियों के सापेक्ष, तो तीन सौ नब्बे नीचे डिवाइड में हो जाएगा, सौ से कर देंगे मल्टीप्लाई, यहाँ पे मिल जाएगा ten point two five percent, ten point two five percent A.
दूसरा देखिए यहाँ पर छियासी से नब्बे के लिए क्वेश्चन नंबर बार ग्राफ दिया गया है, विश्व से भारत में एफडीआई की प्रवृत्ति को दर्शाया गया है। बार ग्राफ का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए और प्रश्नों का उत्तर दीजिए। 86, उन्नीस सौ बानवे और तिरानवे में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश का कुल योग कितना है? जोड़ लीजिए बानवे का और तिरानवे का, दोनों को जोड़ लीजिए, दोनों जो डाटा है यहाँ पर आंसर मिल जाएगा। 86 का बी 15.85 करोड़। 87 क्या है? दर्शाई गई अवधि में भारत में किस वर्ष दूसरे सर्वाधिक विदेशी प्रत्यक्ष निवेश किया गया? तिरानवे, चौरानवे, छियानवे, सत्तानवे। तिरानवे, चौरानवे, छियानवे, सत्तानवे। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? देख के ही आप लोग बता सकते हैं, उन्नीस सौ छियानवे। सबसे ज़्यादा उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ इन चारों में से, तो दूसरा पूछा है तो दूसरा मतलब यहाँ पर उन्नीस सौ छियानवे। क्वेश्चन नंबर 88, वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे और सभी वर्षों का औसत निवेश में अनुपात क्या होगा? सत्तानवे और सभी वर्षों का औसत निवेश, तो क्या करना होगा, सबको यहाँ पर जोड़ना पड़ेगा और छः से डिवाइड कर देंगे तो ये मिल जाएगा कितना, एक सौ एक दशमलव आठ दो, छः से डिवाइड कर देंगे और इसका अनुपात निकालना है। उन्नीस सौ सत्तानवे में कितना है यहाँ पर एफ डी आई, इकतीस दशमलव तीन छः के साथ रेशियो निकालना है, टोटल जोड़ करके औसत के साथ में। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा टू इस टू वन, दो अनुपाते एक। क्वेश्चन नंबर एट्टी नाइन, उन्नीस सौ छियानवे और सत्तानवे के बीच भारत में किए गए विदेशी प्रत्यक्ष निवेश में संपूर्ण अंतर कितना है? छियानवे और सत्तानवे देख के आप घटा लीजिएगा, ऐसा इसमें कुछ है ही नहीं। छियानवे में से सत्तानवे में से छियानवे को घटा लेना है, वही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी, उन्नीस सौ बानवे तिरानवे का वर्ष उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे से विदेशी प्रत्यक्ष निवेश का कुल अंतर ज्ञात करें। बानवे तिरानवे मतलब बानवे और तिरानवे दोनों का जोड़ लीजिए यहाँ पर, और यहाँ पर छियानवे सत्तानवे का जोड़ लीजिए, इसमें से इसको डिफरेंस माइनस करके thirty nine point seven four आ जाएगा करोड़। बहुत आसान क्वेश्चन था, इसमें कुछ ऐसा था नहीं जो कि अलग से एक्सप्लेन करने लायक हो। नाइन्टी का सी। इसके बाद तालिका दिया गया है। परीक्षा केंद्रों में परीक्षा का नामांकन भरने वाले अभ्यर्थियों की संख्या को कुल अभ्यर्थियों की संख्या के प्रतिशत के रूप में दर्शाया गया है। यह तालिका प्रत्येक परीक्षा केंद्र के ऑनलाइन अभ्यर्थियों, अनुपस्थित अभ्यर्थियों की संख्या को कुल अभ्यर्थियों की संख्या के प्रतिशत के रूप में दर्शाती है। अभ्यर्थियों की कुल संख्या बारह लाख है।
कितना होगा अभ्यर्थियों की कुल संख्या? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, बारह लाख है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 91 देखिए, इसमें सबसे पहले यदि ए परीक्षा केंद्र एफ पर उपस्थित अभ्यर्थियों की कुल संख्या के पंद्रह प्रतिशत के बराबर है तथा बी परीक्षा केंद्र के पर उपस्थित अभ्यर्थियों के बराबर है तो ए बी का कितना प्रतिशत है? पहले यहाँ पर ए का मान निकालते हैं। ए का मान कैसे निकलेगा? एफ पर जो उपस्थित अभ्यर्थी है उसका पंद्रह प्रतिशत होगा। तो टोटल अभ्यर्थी कितने यहाँ पर है? बारह लाख है, ठीक है। और बारह लाख में अगर आप देखेंगे तो पंद्रह प्रतिशत करना है किसका? एफ का, क्योंकि एफ में क्या है यहाँ पर कुल अभ्यर्थी यहाँ पर पंद्रह प्रतिशत है और इसके बाद आप देखेंगे थर्टी सिक्स प्रतिशत अनुपस्थित हैं, तो उपस्थित संख्या कितनी हो जाएगी? सिक्सटी फोर प्रतिशत। और इस पूरे का पंद्रह प्रतिशत निकालेंगे तब जाकर के आपको ए मिलेगा, ये ए बराबर हो जाएगा। इसी तरह से बी निकालना होगा, बी बराबर क्या हो जाएगा? के पर उपस्थित अभ्यर्थियों के बराबर है, यानी बारह लाख हो गया और इसका आप कर दीजिए सोलह प्रतिशत, ठीक है, उपस्थित अभ्यर्थियों की संख्या। और इतना ही नहीं, अभी आगे आपको ये अनुपस्थित अस्सी प्रतिशत है तो यहाँ पर उपस्थित कितने होंगे, इसका कर लीजिए आप एट्टी परसेंट यहाँ पर। और आगे समझ पा रहे हैं आप लोग, क्वेश्चन बहुत आसान है, केवल कैलकुलेशन है, सिर्फ बस कैलकुलेशन की वजह से दिक्कत हो रही है, ठीक है। यहाँ पर पूछा क्या गया था, ए बी का कितना प्रतिशत है, तो बी वाला यानी ये वैल्यू नीचे रखिए और ए वाले को ऊपर रखिए और इधर जो है सौ से मल्टीप्लाई करना होगा राइट साइड में। इसी को पूरा सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पर राइट आंसर मिल जाएगा 11.25%। थोड़ा सा क्वेश्चन है कैलकुलेटिव लेकिन बहुत आसान है। परीक्षा केंद्र एच के तथा एफ से कुल ऑफलाइन अभ्यर्थियों की कुल संख्या परीक्षा केंद्र जी तथा जे से उपस्थित अभ्यर्थियों की कुल संख्या से कितना कम है? ये ऑनलाइन वाला है, ऑफलाइन के लिए क्या करेंगे, सौ में से माइनस कर देंगे इस परसेंटेज को। मैं यहाँ पर आपको आंसर बता दूं, आप लोग सॉल्व कर लेंगे प्लीज। 92 का राइट आंसर यहाँ पर होगा बी। 93 परीक्षा केंद्र एफ एच जे तथा जी से ऑफलाइन अभ्यर्थियों की कुल संख्या है F H J G, F H J और जी, ये ऑनलाइन संख्या है ना, यहाँ से ऑफलाइन करिए। ध्यान दीजिएगा जो बारह लाख है इसको सबसे बाहर रख दीजिए यहाँ पर स्टार्टिंग में ही। इसके बाद देखिए यहाँ पर एफ के लिए पंद्रह प्रतिशत और हमें चाहिए ऑफलाइन मतलब सत्तर प्रतिशत।
जी पच्चीस प्रतिशत, और हमें चाहिए यहाँ पर ऑफलाइन वाले। इसी तरह से एच का लिख देंगे, इसी तरह से जे का लिख देंगे और सबको ऐड कर देंगे, यही हो जाएगा आंसर। कर लेंगे आप सभी, प्लीज कर लीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर 94, परीक्षा केंद्र के से कुल उपस्थित अभ्यर्थियों की संख्या का परीक्षा केंद्र जे से कुल ऑफलाइन अभ्यर्थियों की संख्या से क्या अनुपात होगा? के पर उपस्थित, जे पर ऑफलाइन।